हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों के बहुत मैसेज और कॉल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खेती की एक नई जानकारी के साथ हम वापस आपको एक वीडियो शेयर कर रहे हैं। इसमें हमारी नर्सरी पे एज ए मदर प्लांट एक नींबू की वैरायटी आई है, जो काफ़ी कम समय में फ्रूट देती है। अर्थात अगर आप इसको लगाते हैं तो आपको छः से आठ महीने में फ्रूटिंग चालू हो जाता है। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये चार महीने का पौधा है। इसके अंदर फ्लावरिंग चालू हो गई है और फ्रूट भी लगना चालू हो गए तो इस पौधे की विशेषता है कि इसमें बीमारी तो कम आती है, पर गर्मी के दिनों में इसमें फल आपको मिलेगा। और इवन जैसा कि अभी तो गर्मी नहीं है, पर इसमें फ्लावरिंग स्टेज बहुत अच्छी तरह से चालू हो गई है। अर्थात इसमें मेरे ख्याल से बारह ही महीने आपको फ्रूट मिलेगा। और एक और के ये छोटे से पौधे पे इतने सारे फ्लावर और इतने अच्छी कंडीशन में छोटे छोटे फ्रूट भी बन गए। छोटे पौधे में देखो किस तरह से फ्रूट लगे हैं। यदि आप इस पौधे को घर में लगाते हैं या या फिर आप बालकनी में लगाते हैं या फिर ऐसा एक गमला बनाएँ जिसमें लगभग पंद्रह किलो मिट्टी, पाँच किलो थोड़ा रेत और पाँच से छः किलो वर्मी कंपोस्ट या ऑर्गेनिक खाद, ये अगर आप मिक्स करके इस पौधे को लगाएँगे तो आप इसमें बारह ही महीने घर में आप फ्रूट ले सकते हैं। और इसको जैसे हम लोगों ने तो ज़मीन में लगाया है और हम लोग इसको ड्रिप से सिंचाई करते हैं। अब देखो इसमें लगभग आठ फ्रूट थे इस पौधे में और कुछ हमने यूज़ कर लिया है और ये इस तरह से नींबू लगे हैं। अभी थोड़े और बड़े होंगे ये। इसके अंदर बीज की मात्रा भी बहुत कम है। अभी ये थोड़ा और बड़ा होगा ना तो पूरा पीला बन जाएगा। और इसमें बीज तो कम है ही है, पर रस बहुत अच्छा है। आप इसमें लगभग 25 एमएल तक जूस निकाल पाएँगे। अब जैसे कि ये जो पौधा है ना, इसके पत्ते बहुत अच्छे हैं मतलब लंबे टाइप के पत्ते हैं, एक यूनिक पौधा है। इसको कोई देख के बता नहीं सकता कि ये नींबू का पौधा है। इसमें वैसे कोई प्रॉब्लम आती नहीं है, पर हम लोगों ने जैसे हमारा नर्सरी है, आसपास घास वगैरह, चारा वगैरह बहुत है तो इसमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम इसमें हमने देखने को मिल रहा है, पर वो मायने नहीं रखता इतना। जैसे कि ये आप देखेंगे, ये थ्रिप्स है। थ्रिप्स से मतलब एक छोटे छोटे मच्छर होते हैं जो इस पत्तों का रस चूसते हैं। आप इसको गौर से देखेंगे ना, इसमें बारीक बारीक मच्छर चल रहे हैं। यदि आप इसको घर में लगाएँगे ना तो ये थ्रिप्स वगैरह नहीं आएगा। फिर ये थ्रिप्स क्लाइमेट के हिसाब से भी चेंज होता है। तो आप उसमें थोड़ा बहुत नीम वगैरह का स्प्रे करेंगे तो ये थ्रिप्स कंट्रोल हो जाएगा। फिर देखो इसमें एक प्रॉब्लम और सिट्रस की जो भी वैरायटियाँ होती है, नींबू हुआ, संतरा हुआ, मौसम्बी हुआ, उन सब में एक समस्या आती है, एक ब्लैक एंड वाइट इल्ली आती है। जैसा कि मैं आपको बताऊँगा अभी वो इल्ली क्या करती है, पत्ते कुतरती है। मतलब कभी-कभी वो अगर आपने उसको कंट्रोल नहीं किया तो वो बहुत ज़्यादा नुकसान भी कर सकती है। जैसा कि ये इल्ली है, ये थोड़ा थोड़ा पत्ते को एकदम कुतर देती है और ये बहुत इजी तरीके से मर जाती है। अगर आप नीम का स्प्रे करेंगे तो ये पत्ते कड़वे हो जाएँगे तो भी ये इल्ली नहीं आएगी। पर ये जंगल वगैरह में या क्या बोल सकते हैं, नर्सरियों में या ऐसे स्थिति में आती है, पर पर्टिकुलर आपने घर में लगा रखा है इस प्लांट को तो ये नहीं आएगा। ये पौधा तैयार करने के लिए हम लोग गुटी का जो तरीका होता है गुटी बांधने का वो तरीका हम यूज़ करते हैं। इसमें मॉसग्रास हम लगाते हैं। एक तना जो रहता है ना इसका पेंसिल साइज़ का, उसमें थोड़ा सा कट लगाते हैं और मॉसग्रास लगा देते हैं और ऊपर और नीचे ऐसा बाँध देते हैं प्लास्टिक को। कुछ दिनों बाद, लगभग एक से डेढ़ महीने बाद इसमें रूट्स आ जाते हैं। अब जैसे हम इस पौधे को कट कर लेंगे ना तो उसकी जो साइड वाली ब्रांच है, वो वाली ब्रांच, वो वाली ब्रांच एज इट इज़ रहती है तो ये पौधा हमारा एक नया बन जाता है और उस पौधे पे फल फ्रूट हमारा चालू रहता है। जब वो पौधा थोड़ा बड़ा बनता है तो फिर उसमें भी हम इस तरह से गुटियाँ बाँध के पौधा तैयार कर लेते हैं। जैसे ये जो ड्रिप लगा है, इसमें लगभग चार लीटर पर आवर्स पानी देने की क्षमता रहती है और ड्रिप इरिगेशन से अगर अपन बागवानी करते हैं तो पानी भी बचता है और पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी आती है। तो दोस्तों, जैसे नींबू में तो कई वैरायटियाँ हैं, सीडलेस भी आ गया है और देसी नींबू भी चल रहा है जो काफ़ी समय से हम लोग इसकी खेती कर रहे हैं। पर उन सारे नींबू में एक ये पौधा हमने लगा रखा है, ये बहुत अच्छा लगा, इसका, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। तो कैसी लगी आपको जानकारी?